ओम सिरी गनेशायनम दोश्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोश्तो आज कीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 दिसम्बर सुक्रवार के रासी फल के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पर पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीडिया आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए शुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्थ होगा जो आपको काफी शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने करचित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपके आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके विवसाय में विवरत दी होगी आम अंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा समंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जा दोस्तो साथ साथ धर्मिक क्रिय कलापों में विविरद्धी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्ष करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्से ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो उसका सुबभल आपको अवस्से ही प्राप्त होगा दोस्तों यह आप मान कर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आप के लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पेरिणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भोग सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी बढ़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर सामना भी करेंगे और उस पर आपको सफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपके खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपका दिन काफी आनंद में बीतेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संस दोस्तो परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्धी हो सकती हैं यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याइं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगे या दोस्तो साथिसाथ पेसे के लेंदेन में भी आज आपको साथदानी रखना आतिया वसक हैं तता किसी भी अन्य व्यक्ति को धन देना नुकसान दायक हो सकता है इस दिन मानसिक असांती तथा तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती हैं इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्ण लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइ बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्यान रहें कि आपकी बातों से किसी को ठेस ना पहुंचे जहां दोस्तों अगर आप परिवार को जोड़कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तैयार रहना होगा अन अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तों साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी क्योंकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आफस दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को प्रपोज करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर अपने मन की बात सेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल हैं दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों म विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है। पैसे के लेंदेन में भी अधिक फायदा होगा। रुके हुए सभी कर रहे आज आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा। लाबदाइक साबित होंगे। नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है। दोस्तो बुद्धिमानी से आप उरजा सक्ती का प्रियोग करें ताकि आपको सारेरिक रूप से कोई परिसानी ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे। दोस्तो साथिसाथ यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगा सुनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और साथिसाथ आपको अपने खानपान पर भी विशेश रूप से ध्यान देने की आवशक्ता पढ़ सकती है दोस्तो साथिसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो अब बात कर लेटे हैं आज आपके लिए विशेश होपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदि से निरुवत रहोने के बाद अपने शरद्धा के अनुसार अपने सामर्थ के अनुसार सफेद रंग की वस्तुएं और सफेद रंग के खाद्य परधारतों का दान गरीबों में मा लक्ष्मी का इसमरान करते हुए अवश्य करें या दोस्तो इस प नमस्त परेशनियों कंत करेंगी और आपको ऐसा करने से धन सुक्सम पत्ति की प्राप्ति होगी मालक्षमी आपके घर में वास करेंगी या दोस्तो आप इस उपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो मालक्षमी का असिरवाद आपको और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद